ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 सितंबर से 16 सितंबर यानि कि इन 7 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में कि ये 7 दिन आपकी राशी वालों के लिए कैसे रहने वाले हैं और 7-7 इन 7 दिनों में ग्रहों में जो परिवर्तन होगा आपकी राशी वालों के उपर किस प्रकार सुब और किस प्रकार अशुब पिरवाव पड़ेगा और 7-7 इन 7 दिनों में ग्रहनक्षतरों के हिसाब से आपको किनकिन चीजों से फायदा होगा किनकिन चीजों से आपको साफधान देना होगा और 7-7 ग्रहनक्षतरों के हिसाब से इन 7 दिनों में आपको धन की हानी होगी या धन का लाब और 7-7 ग्रहनक्षतरों के हिसाब से इन साते दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपुण जानकरी हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं वीडियो महत्पपुण है शुरू से लेकर अंतर तक पूरा देखें क्योंकि इस वीडियो में हम आपके आपकी राशी के 10 सितंबर से 16 सितंबर यानि कि इन 7 दिनों के शंपून और सटीक राशी फल्क के बारे में बताने वाले हैं जाद दोस्तों वीडियो का आगे शुरू करें सबसे पहला आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनिदेव के सच्चे भक्ति से वीडियो के एक लाइक अभी करें कमेंट्स बोक्स में जैज शनिदेव वश्य लिखें जिससे भगवान शनिदेव का सिर्वाद आपको शेदे प्राप्त हो सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए 10 सितंबर से 16 सितंबर यानि किन 7 दिनों का यह बहत्पपोने समय दोस्तों यह समय किसी समारो या धर्मिक आयोजन में सामिल होने के लिए आमंत्रण प्राप्त हो सकता है संतान संबंदी भी कोई समस्या हल करने में आप शक्षम रहेंगे इस्तितियां धन दायक चल रही हैं उनका सद्योप्योग करना आपकी छमताओं पर निर्वर करता है कि आप उनका कैसे सद्योप्योग करें दोस्तो यह समय आपका दिल की बजाए दिमाग से निर्णे लेना आपकी कई योजनाओं को कारे रूप में परिणित कर सकता है तमाम ववस्ता के बावजूद आप अपने और अपने परिवार के लिए समय निकाल लेंगे अपनी कारे छमता पर आप पूर्ण विश्वास रखें दोस्तो साथ साथ इस समय कुछ पुराने दोस्तों से मिलने से कुछ पुरानी यादे ताजा होंगी जिससे आपके मन को काफी खुसी मिलेगी अगर कोई कोट केस चल रहा है तो फैसला अब आपके पक्स में होने वाला है इसलिए पहले से ही उस पर पूरा काम करकर रखें जिस काम को करने के लिए आप पिछले कुछ समय से काफी सोच विचार कर रहे थे तो अब उसके पूरा करने का समय आ गया है समझ बूज और विवेक से कार्रे करने से हर बाजी आपके अब पक्स पर रहेगी तता भारी संपरकों से भी आपको अब अधिक फाइदा मिलेगा दोस्तो इस समय अगर आप किसी महत्पपूर्ण कार्रे पर पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो परिस्तितियां आपके अनुकूल हैं इस पर आप गंबीरता से काम लें दोस्तो यह समय आप धर और वेवसाय सम्मंदी सभी जिम्मेदारियों को बड़ी संजितगी और गंबीरता से निवाएंगे जिस से आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो साथी साथ यह समय दूसरों की बातों में आने की अपेक्षा अपने निर्णे को ही सर्वो परी रखें अन्यता किसी प्रकार का नुकसान भी हो सकता है किसी पडोसी के साथ छोटी सी बात को लेकर मामला थाने तक भी बन सकता है इसलिए अपने क्रोध पर आप नियंदर रखें जा दोस्तों बोलते समय सब्दों का उचित प्रियोग करें आपके नकारात्मक सब्द बच्चों में हीन भावना उत्पन कर सकते हैं इसका नकारात्मक प्रभाव उनकी पढ़ाई पर भी पढ़ सकता है शाफधान रहें साथ साथ यह समय बहरी गतिविदियों तथा अंजान लोगों से दूरी बना कर रखें अधिकतर समय अपने घर पर ही आप व्यतित करें तो कि किसी प्रिकार का वाद विवाद होनी की भी आसन का लग रही हैं संतान से सम्मंदी कोई चिंता आपको रह सकती है दोस्तो साथ साथ यह समय कोई भी निलने इमोशनल होकर आप ना लें बच्चों के किसी कारे से आपको चिंता रह सकती है धन संबंदी भी नुकसान की भी संभव ना है अगर घर में सुधार संबंदी कोई योजना आप बना रहे हैं तो वास्तु के नियमों का पालन करना आपके लिए बहुती आवश्चक हैं किसी नजदी की रिष्टेदार की वज़े से घर में मन मुटाव होने की भी इस समय संभव ना है इसका असर घर परिवार पर भी पढ़ सकता है परन्तु घर के वरिष्ट वक्तियों की सला वे हस्त छेप से समस्याएं सुलज जाएंग आर्थिक इस्तियां डगमा अगा सकती हैं अपने क्रोध वे उत्तेजना पर काबू बना कर रखें तता धहरें और सहियम से काम लें तो आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ के नजरिये से करें तो यह समय वेस्तता की वज़े से परिवा के लोग आपकी इस्तिती को समझेंगे और सही हुग भी करेंगे घर के किसी मुद्य को लेकर पती पत्नी में कोई छोटी नोक जोक भी रह सकती हैं परन्तु इसका नकारात्मक अशर घर के वातावरान पर नहीं पड़ेगा वेस्तता के बावजूद कुछ समय घर परिवार के लिए भी आप अवश्य निकालें सब के साथ मनोरंजन संबंदी योजनाई भी बनाएं दोस्तो यह समय बड़े बुजरगों के प्रती शेवा भाव पर देखवाल आपके परिवारिक जीवन में सुबह गेलाएगा प्रेम प्रसंगों में भी प्रगड़ताएगी दोस् इना टारगेट पूरा होने से उच अधिकारियों का प्रत साहन प्राप्त होगा जिस सेन को काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तों साथ यह समय शेयर तता सक्टा जैसे कारों से तालुक रखने वाले व्यक्ती और सावधानी से कारे करें इस समय रुपे पैसे के मामलों में किसी पर भी भरूसा या विश्वास करना ठीक नहीं है ध्यान रखें कोई व्यवसाइक सूचना इस समय लीक हो सकती है साफधान रहें दोस्तों साथी साथ वर्तमान समय में चल रहें व्यवसाइक कारों के साथ साथ कुछ नए काम पर भी अपना ध्यान केंद्रित रख में हैं इसका आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तों वेवसाइक का रहे चमता में बड़ोत्री होगी पुस्तेनी वेवसाइ में अधिक लाबदाएक परिस्तितियां बन रही हैं समय का आप भरपूर फायदा उठाएं अचानक से ही कोई बड़ा काम बन सकता है जिससे साथ आपको पहले भी आगह किया गया है कि वेवसाइक गति विदियो में वर्तमान इस्तिति पर अपना ध्यान केंद्रित रखें जल्द ही लाब के मार्ग प्रस्तित होंगे अचानक ही कोई बड़ा कारने बनने से मन को काफी प्रसनता रहेगी दोस्तों साथिसाथ नोकरी से संबंदित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी इनको इस समय अवस्ते ही प्राप्थ होगी जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्तिकी करें तो यह समय किसी पुरानी बीमारी से संबंदित रिपोर्ट ठीक आएगी स्वास्त आपका उ चोट आदी लगने की भी संबहवना है वहन आप बहुती सावधानी पूर्बग चलाएं तथा नसे आदी के सेवन से भी परेज करें दोस्तों साथी साथ टांगों वे घुटनों में दर्द जैसी समस्या रह सकती हैं वायू बादी वाली चीजों का सेवन आप ना करें तो आप के लिए अच्छा रहेगा